ये वो समय है जब स्त्री को देखभाल और सुरक्षा की जरूरत है। लेकिन समय के साथ कोई इसे एक भेदभाव की प्रक्रिया बना देता है। हमारा जन्म उससे हुआ है, अगर वो अपवित्र है तो हमारा जन्म अपवित्र है और स्रश्टी अपवित्र है। अभी आपने बहुत बड़ी बात कही कि आध्यात्मिक आयाम में पूर्व धर्णा है। मैं चाहता हूँ कि आप समझें कि आध्यात्में मासिक धर्म की कहीं कोई चर्चा नहीं है। क्योंकि आध्यात में मासिक धर्म नहीं हो सकता, सिर्फ शारिरिक स्थर पर हो सकता है, ठीक है? तो ये शारिरिक मुद्दा है और ये मानसिक रूप में व्यक्त होता है, सिर्फ कुछ स्त्रियों में, मैं ये नहीं कहूंगा कि हर स्त्री में, लेकिन काफी सारी स्त्रियों में इस शारिरिक प्रक्रिया का असर उनकी मानसिक प्रक्रिया पर होता है जो की एक सच्चाई है जिसकी देखभाल होनी चाहिए अगर ये सिर्फ इसलिए कहा जा रहा है कि कुछ मंदिरों ने कहा है कि स्त्रियां उन दिनों में प्रवेश नहीं कर सकती तो आपको समझना होगा कि इसका अधार क्या है आज की स्त्री के बारे में भूल जाईए ठीक है? कि उसकी ख्षमताएं क्या हैं कि वो अपने शरीर की जरूरतों को किन तरीकों से संभाल सकती है ये एक अलग चीज है मैं चाहता हूँ कि आप हजार साल पहले देखें स्त्रियों के पास स्वच्छता की सुविधाएं कैसी थी? वो किस तरह के काम करती थी? तो इन चीजों के मुद्दे हो सकते हैं है न? इसी वज़य से उन्होंने कहा था और सबसे बढ़कर आपको समझना चाहिए कि जिस तरका शारिरिक काम होता था एक आमस्त्री के लिए उन दिनों में 15-20 लोगों के लिए खाना पकाना गायों का ध्यान रखना बच्चों का ध्यान रखना सब कुछ वो करती थी ये बहुत जादा शारिरिक काम है तो जो इस्त्री अपने मासिक धर्म की प्रक्रिया से गुजर रही है उसे तीन-चार दिनों की छुट्टी मिलती थी हर चीज से क्या ये बहुत अच्छा नहीं है क्योंकि ये ऐसा समय है ये लगभग केंचुली उतारने जैसा है किसी इस्त्री के लिए एक स्तर पर ये उतना बड़ा नहीं है लेकिन लगभग वैसा ही है ये वो समय है जब उसे देखभाल और सुरक्षा की जरूरत है कोई उसके लिए खाना पकाता है जो उसके जीवन में कभी नहीं होता हर दिन वो बनाती है उन 3-4 दिनों के लिए कोई और खाना पकाता है कोई उसे खाना परोस्ता है वो अकेली बैठती है वो ध्यान करती है गीत गाती है प्रार्थना करती है क्या ये चीज़ें करने का अच्छा तरीका नहीं है इसे बस आज के जीवन की तरह मत देखिए हजार साल पहले देखें जब ये चीज़े बनाए गई थी ये स्त्रियों की सुरक्षा का बहुत अच्छा तरीका था लेकिन समय के साथ कोई इसे एक भेदभाव की प्रक्रिया बना देता है स्त्रियों को यहां वहां नहीं जाना चाहिए वो कुछ चीज़ें बस अज्ञान की वज़े से हुई है इसका अध्यात्म से कोई संबंध नहीं है क्योंकि अगर मेरी मा के शरीर में मासिक चक्र नहीं होते तुम्हें पैदा नहीं होता ठीक है? हाँ या ना हमारा जन्म उससे हुआ है अगर वो अपवित्र है तो हमारा जन्म अपवित्र है और स्रिष्टी अपवित्र है ये एक मुर्खता पूरुन विचार है इस तरह से सोचना भी इन नियमों का अधार पवित्रता या अपवित्रता नहीं बलकि व्याभारी कारण है आज भी मैं हजारों स्त्रियों से मिलता हूँ जो उस समय काफी परेशान होती है क्योंकि उन्हें तब भी काम पर जाना पड़ता है उन्हें हर तरह के काम करने पड़ते हैं उनमें से कई उन दिनों दवाईयां लेती हैं बस मानसिक संतुलन बनाए रखने के लिए वे निश्चित रूप से आराम करके खुश होंगी वे निश्चित रूप से हर काम से अलग रहकर खुश होंगी जो वे कर रही है लेकिन ये सोच कि ये पवित्र अपवित्र है ये बहुत ही अर्ध विक्सित मन से आती है जिसमें जीवन की कोई मौलिक समझ नहीं है